सोलन में 23 दिसंबर को भाजबा की शिमला सांसितिय शेतर के प्रपन्दना प्रमुख का सम्मेलन पुलिस क्राउंड में आयजित किया जाएगा इसके लिए विशेश रूप से त्यारियं की जा रही है इस सम्मेलन में भार्तिय जंता पार्टी के राश्टिय अध्यक्ष अमित शाह विशेश रूप से शिर्कत करेंगे ये जानकरी आज प्रेस क्वार्ता में भाजबा सोलन के जिला अध्यक्ष क्रिशनलाल ठाकुर ने दी उन्होंने बताया कि सोलन में पन्ना प्रमुख सम्मेलन को सफल बनाने के लिए भाजबा प्रयास कर रही है और वह इस सम्मेलन को मंडी में हुए सम्मेलन से भी बेहतर करने का प्रयास कर रही है उन्हें कहा कि इस सम्मेलन म का बिगुल्फ फूकेंगे जब जिला ध्यक्ष के कियल ठाकुर्ण से तीन राज्यों से हुई हार के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस की जीत जीत नहीं है बलकि जहां कॉंग्रेस अपनी जीत का दावा कर रही है वहां मद्दान की दिश्ची से भाज जीत को जीत नहीं मानते जो 23 तारिक को शिम्बला संसे शेतर का पन्दाप्रों का समेलन सोरुन में योजन होने जा रहा उसके बारे में एक बड़ी महत्तवर्ण बैठक थी मंदी पार्लिमेंट से पूरी शिम्बला पार्लिमेंट के लिए दर दर स्विस्तार का है हर मंदल के लिए तो उन सब को दिशनिद्रेश दिए गई उनको दिल्कुल यह जो हार हुई इसके बारे में तो हम सब को मालूम है हार है यह तो लोकल कारण थे दो स्टेटों में जैसे आपका मद्धे प्रदेश और शतिसगड़ पिछले पंदर साथ से हमारी सगार थी तो जाहिर सब्सक्राइब के लिए और जहां तक मद्धे प्रदेश की बात है मद्धे प्रदेश में हम लगों बरावर रहे हैं और वोट परसेंटेज इन पॉइंट में हमारी उन से ज्यादा है कुछ कारणों से ठीक है कौंस जो है अपना कुछ जैसे लोग लगाव ने वादे किये पूरा नहीं कर पाएंगे पूरा विश्वास है फिर भी उनने लोगों को गुर्णा कर दिया के और इशुज रहे नोटा को काभी बोटे पड़ी के अरक्ष्ण के बारे में भी गुर्णा किया गया तो गुर्णा का थोड़ा फाइदा उनको मिल गया पर तो उनकी जीत न पूरत